हेलो दोस्तों, welcome back to healthy Gyan YouTube channel. दोस्तों आज मैं बात करूंगा जो dimol drops है ये अक्सर डॉक्टर बच्चे को क्यों देते हैं और इसका यूजेस क्या है और इसका पूरी तरह से रिव्यू करूंगा। तो इस Video को आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों Video को आगे बढ़ाने से पहले एक रिक्वेस्ट है, आप जैसे अभी हमारे Video को देख रहे हो आपको इसी खुशी में Video को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ बेल आएगा, ऑल वाला बेल पे दबा के रख देना है। और जो Video देख रहे हो सिंपली नीचे एड पब्लिक कमेंट में आपको जो भी इसके रिलेटेड सवाल है मुझे कमेंट बॉक्स पे सवाल कर सकते हो। तो दोस्तों अभी बात करते हैं ये जो dimol drops अक्सर है क्या। दोस्तों ये dimol drops एक ऐसी ड्रॉप है जो आपके बच्चे की ज़्यादातर गैस और जो गैस पेट फूलने का बीमार, फिर पेट में दर्द होना, जिसकी वजह से रात में जब आपका नए जब बच्चा है मतलब न्यू बॉर्न बेबी है, दो महीने हो गया, एक महीना हुआ, तीन महीने हुआ, उस टाइम रात में ज़्यादातर रोती है और रोता है, इतना ज़्यादा रोता है मतलब आपको समझ में नहीं आता है क्यों रो रहा है और बच्चे तो कभी बो, बोल भी नहीं पाती है। तो इसीलिए ये जो dimol drops है उसके पेट में, क्योंकि जो तब क्या होता है जो माँ बच्चे का माँ जो भी खाती है उसी टाइम अगर ज़्यादा मसालेदार खा लिया तो उस टाइम बच्चे का गैस हो जाता है। और कभी-कभी कुछ भी अगर ज़्यादातर मीट खा लिया तो ज़्यादातर होता है, कभी-कभी इस सब में हो जाता है लेकिन हम लोगों को पता नहीं चलता है। तो इसीलिए डॉक्टर अक्सर देते हैं dimol drops, जो कि ये बच्चे का जो कि पेट में दर्द होना या पेट में पेन होना या पेट में गैस होना, एसिडिटी होना, फूल जाना, जो भी बीमारी है पेट का, ये आपको दे, देते हैं। तो ये एक नंबर ड्रॉप है जो आपके बच्चे का अगर रात में ज़्यादा रोती है तो इस ड्रॉप को आप पिला सकते हो। और अभी बात करते हैं ये ड्रॉप कैसे पिलाना है, ध्यान से देखो। तो ये ड्रॉप मुझे दिया था फाइव फुट, मतलब मेरे जब बच्चा था वो ढाई महीने तीन महीने का था तो पाँच फुट दिया था और ये तीन बार बोला था, मतलब सुबह शाम और रात को, ठीक है। और रात को मतलब जब ज़्यादा रोती है बच्चे तब देना है, ठीक है। तो ये तीन टाइम आप दे सकते हो, कितना, पाँच फुट करके, ठीक है। इसके अंदर ड्रॉप भी है। और इसका प्राइस का बात करते हैं तो इसका प्राइस आता है सिर्फ ट्वेंटी टू रुपीज़ में, जो कि ट्वेंटी टू पॉइंट एट्टी जो कि देख सकते हो। और इसका एक्सपायरी डेट आपको ध्यान रखना है, इसको लेने से पहले आपको इसका एक्सपायरी डेट देखना है, जो कि अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन चल रहा है, अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक है। और यहाँ पे डोजेस जो कि as directed by the physician, जो कि बच्चे जो डॉक्टर बोलते हैं वही बोल रहे हैं, तो one M L twenty drops जो कि अप्रॉक्स देख सकते हो। तो इस तरफ से। और इसको एक बात याद रखना है, जो इसमें होता है ड्रॉप पहले आपको देने से पहले, बच्चे को देने पहले अच्छे से शेक कर लेना है, मतलब अच्छे से घोटना है और फिर आपको बच्चे को देना है। और इसके रिलेटेड दोस्तों जो भी सवाल है आप मुझे कर सकते हो। फिर भी मैं आपको और एक बात कहता हूँ, अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी सवाल है, फिर भी आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करो, फिर कंसल्ट करके इस ड्रॉप को आप दे सकते हो। कोई भी सवाल है, कोई भी जानकारी है, मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं ज़रूर जवाब दूंगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगले Video में। जय हिंद।